नमस्कार दोस्तों, इस डिस्कशन में हम 23 अप्रैल 2021 का मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affair को कवर करेंगे और इसी के साथ में जो हमारी इंडियन पॉलिटी की सीरीज चल रही है इसकी नाइन्थ क्लास है, जिसमें हम हाई कोर्ट को स्टार्ट करेंगे। और इस डिस्कशन की पीडीएफ आप टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नीचे मिल जाएगा। तो चलो अब इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले ये देखिए आप, देखो इस वीडियो में हम 2019, 2020 और 2021 का जो मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affair है इसको कवर कर रहे हैं। और इस वीडियो में हमने स्टैटिक जीके की नई सीरीज चलाई है जिसमें हम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चनों को कवर कर रहे हैं और इन दोनों की एक एक क्लास अपलोड हो गई है। और नीचे वाली जो वीडियो है इसमें हम पिछला जो छह महीने का Current Affair है इसको कवर कर रहे हैं, जिसका पार्ट थर्ड अपलोड हो गया है। और देखो इन तीनों वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। तो चलो अब आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन में यह पूछा गया है, state of the global climate 2020 report किसने जारी की है? फिर से बोलता हूं, state of the global climate 2020 report किसने जारी की है? तो अभी हाल ही में इस रिपोर्ट को जारी किया गया डब्ल्यू एम ओ के द्वारा। सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है डब्ल्यू एम ओ। इसका पूरा नाम क्या है? World meteorological organisation. अगर हिंदी में बोलें तो विश्व मौसम विज्ञान संगठन। इसके द्वारा state of the global climate 2020 report जारी की गई है। अब इस रिपोर्ट में क्या कहा गया है? 2011 से लेके 2020 के बीच में जो क्लाइमेट चेंज का असर हुआ है, इसी सब मुद्दे पर इस रिपोर्ट में बात की गई है। बात कर लेते हैं डब्ल्यू एम ओ के बारे में, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। इस बॉडी की स्थापना कब हुई थी? तो देखो इस बॉडी को फाउंड किया गया था कब? 1950 में, यानी आज से 71 साल पहले इस बॉडी की स्थापना हुई थी। ये यूएन की स्पेशलाइज एजेंसी है। इसका अगर हम हेडक्वार्टर की बात करें यानी मुख्यालय, तो ये कहाँ पर है? ये स्विट्जरलैंड के जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। इसके अगर हम प्रेसिडेंट की बात करें तो प्रेसिडेंट कौन है? गर्हर्ड एड्रियन। यहाँ पे लिख देता हूँ G E R H A R D, Gerhard A D R I A N. और ये कहाँ से हैं? ये जर्मनी से हैं। इसके अगर हम सेक्रेटरी जनरल की बात करें तो ये कौन है? पिटेरी तलास। नाम लिख देता हूँ P E double T E R I, Petteri T double A L A S. ये कहाँ से हैं? ये फिनलैंड से हैं। तो ये तो बात करी हमने डब्ल्यू एम ओ के बारे में। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री भूमिधर बर्मन का अप्रैल 2021 में निधन हो गया? तो बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर सही है। तो देखो ये असम के हैं मुख्यमंत्री, नाम क्या है? भूमिधर बर्मन, जिनका भी हाल ही में अप्रैल 2021 में निधन हो गया है। तो डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है असम। ये फर्स्ट टाइम 1967 में विधायक बनकर असम की विधानसभा में पहुंचे थे। तो डी इस क्वेश्चन का सही आंसर है असम। अब देखो लगे हाथ जो असम का पिछला Current Affair है इसको हम कवर कर लेते हैं। पहला पॉइंट क्या है? पहले पॉइंट में यह कहा गया असम सरकार ने स्मार्ट थाने बनाने के लिए मोइत्री योजना शुरू की। सबसे पहले तो क्वेश्चन यहीं से उठेगा, मोइत्री योजना किस राज्य की है? तो ये असम की है। सेकंड पॉइंट क्या है? भारत ने एडीबी, एशियन डेवलपमेंट बैंक, इसके साथ असम में बिजली उत्पादन क्षमता में वृद्धि करने के लिए 231 मिलियन अमेरिकी डॉलर के ऋण पर हस्ताक्षर किए हैं।
सुधांशु धुलिया को गुवाहाटी उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। असम के मुख्यमंत्री ने 9 जनवरी 2021 को 25 गुलाबी बसों को हरी झंडी दिखाई। असम सरकार ने राज्य के कर्मचारियों को खाद, खादी के कपड़े भेंट करने का फैसला किया। असम सरकार ने अरुणोदय स्कीम को लॉन्च किया। ये स्कीम भी इंपॉर्टेंट है। असम की तेजपुर लीची को जीआई टैग दिया गया। कोटी बिहू त्योहार ये असम में मनाया गया। देखो ये जो कोटी बिहू त्योहार है ये अभी रिसेंटली एक एग्जाम हुआ था, आईबी का एग्जाम हुआ था, उसमें ये क्वेश्चन स्टेटमेंट वाइज पूछा गया था। जिष्णु बरुआ, जिष्णु बरुआ असम के मुख्य सचिव बनाए गए हैं। तो ये तो बात करी हमने असम का जो पिछला Current Affair है इसके बारे में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। थर्ड क्वेश्चन क्या है? दुनिया का पहला देश कौन सा बना है जहां मास्क को न पहनने के आदेश दिए गए हैं? तो ये बना है इजराइल। अभी हाल ही में इजराइल के अंदर तकरीबन आप ये कह सकते हैं इक्यासी परसेंट जो वहाँ की पॉपुलेशन है उसको टीकाकरण कर दिया गया है। तो इसलिए अब वहाँ की सरकार ने मास्क पहनना मतलब ये जरूरी नहीं है, ये उन्होंने कहा है अभी। तो इजराइल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब बात कर लेते हैं इजराइल की, इसकी लोकेशन कहाँ पर है। देखो ये है इजराइल की लोकेशन। इजराइल कहाँ पर है ये देखिए, ये इधर इजराइल है। अब इसकी अगर हम कैपिटल की बात करें तो ये देखिए कैपिटल क्या है, जेरूसलेम। और ये इसकी लार्जेस्ट सिटी भी है। करेंसी क्या है, न्यू शेकेल। प्रधानमंत्री कौन है, बेंजामिन नेतन्याहू। इसके अगर हम आसपास की देश की बात करें तो इधर ये सीरिया है, इधर लेबनान और इधर है ये जॉर्डन। जॉर्डन जो है ये लैंड लॉक्ड है, मतलब इसकी सीमा समुद्र के साथ नहीं लगती है। तो ये तो बात करी हमने इजराइल के बारे में। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। किस राज्य की सरकार राज्य में ऑक्सीजन उत्पादन बढ़ाने के लिए युद्ध स्तर पर काम कर रही है? तो अभी हाल ही में मध्य प्रदेश की सरकार इस काम को कर रही है। तो सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। भारत सरकार ने राज्य के अंदर आठ ऑक्सीजन प्लांट को सेटअप करने के लिए मंजूरी दे दी है, जिसमें से जो चार प्लांट हैं ये खंडवा, उज्जैन, शिवपुरी और सियोनी, इन जिलों में इनका काम स्टार्ट हो गया है। और मंदसौर और जबलपुर यहाँ पर अगले दो दिनों में जो मतलब अगले दो प्रोजेक्ट हैं इनका काम स्टार्ट हो जाएगा। रतलाम और मुरैना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर अप्रैल के आखिरी तक काम स्टार्ट हो जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है मध्य प्रदेश। अब बात मध्य प्रदेश की हुई है तो इसका जो पिछला Current Affair है इसे भी हम कवर कर लेते हैं। पहला पॉइंट क्या है, इंदौर के अंदर आत्मनिर्भर भारत ट्रेनिंग सेंटर का उद्घाटन किया गया। इंदौर को सिंगल यूज प्लास्टिक फ्री बनाने के लिए प्लास्टिक प्रीमियर लीग टूर्नामेंट का आयोजन किया गया। रानी पद्मावती का मेमोरियल ये भोपाल में बनेगा। यूनेस्को का जो मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम है इसमें पन्ना टाइगर रिजर्व को शामिल किया गया है। मध्य प्रदेश ने एक नवंबर 2020 को अपना पैंसठवां स्थापना दिवस मनाया।
मध्य प्रदेश सरकार ने एक कैंपेन चलाया है जिसमें वहां के लोग जो मिलावटी मटेरियल बनाकर मार्केट के अंदर सप्लाई करते हैं उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। मिशन ग्रामोदय इसको लॉन्च किया गया मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा। मध्य प्रदेश ने संकल्प अभियान शुरू किया। मध्य प्रदेश राज्य ने मेरा मास्क मेरी सुरक्षा अभियान शुरू किया। अप्रैल 2021 में मध्य प्रदेश सरकार ने 726 करोड़ की राजमार्ग परियोजनाओं को मंजूरी दी। मध्य प्रदेश राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य के बावन जिलों के लिए बावन करोड़ रुपए की राशि जारी की। तो ये तो बात करी हमने मध्य प्रदेश के Current Affair के बारे में। चलते हैं आगे। विश्व पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हर साल 22 अप्रैल को मनाया जाता है। अब मनाने का इसका मकसद क्या होता है? तो देखो, जो पृथ्वी है, आप ये कह सकते हैं ब्लू प्लेनेट, इसका जो एनवायरनमेंट है इसको मेंटेन करना और जो पोल्यूशन का लेवल है इसको कम करना, इसके बारे में इसके बारे में जागरूकता फैलाना, ये इस दिन को मनाने का पूरा ऑब्जेक्टिव होता है। तो इसे 22 अप्रैल को मनाया जाता है। अब इसे फर्स्ट टाइम कब मनाया गया था? तो फर्स्ट टाइम मनाया गया था 1970 में, याद रखेगा। अब पूछी जाएगी थीम 2021 की, इसकी थीम क्या है? तो थीम है रीस्टोर आवर अर्थ। फिर से बोलता हूँ, थीम है रीस्टोर आवर अर्थ। ये 22 अप्रैल को मनाया जाता है वर्ल्ड अर्थ डे। अब बात कर लेते हैं जो अप्रैल के इंपॉर्टेंट डेज हैं इनके बारे में। देखो ये हैं अप्रैल के इंपॉर्टेंट डेज। एक काम कीजिए, इसका और ये मार्च के इंपॉर्टेंट डेज हैं और ये फरवरी के इंपॉर्टेंट डेज हैं। इन तीनों स्लाइड का आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इनके नोट्स बना लीजिएगा। चलते हैं आगे। भारत का अड़सठवां ग्रैंड मास्टर कौन बना है बताइए? तो देखो ये बने हैं कौन? अर्जुन कल्याण। और ये कहाँ से हैं? ये चेन्नई से हैं। तो ये बने हैं अड़सठवें ग्रैंड मास्टर। अब देखो एग्जाम में पूछा जा सकता है सिक्सटी सेवन्थ ये कौन बने थे? तो ये बने थे लियोन मेंडोंका। और ये कहाँ से थे? ये गोवा से थे। लियोन मेंडोंका ये गोवा से थे, ये बने थे सिक्सटी सेवन्थ नंबर के ग्रैंड मास्टर। और सिक्सटी एट्थ कौन बने हैं? अर्जुन कल्याण, जो कहाँ से हैं? ये चेन्नई से हैं। समझ गए आप? अब देखो बात कर लेते हैं दूसरे ऑप्शन की, महेंद्र गिरी, इनको इंटरनेशनल रेंजर अवार्ड इससे सम्मानित किया गया था। जसपाल सिंह, इनको इंडियन अचीवर्स अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया था। अजय माथुर ये कौन है? ये आईएसए के हेड हैं। आईएसए क्या है? इंटरनेशनल सोलर अलायंस, इसके ये हेड हैं। अच्छा ये बताइए, इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका मुख्यालय कहाँ पर है? इस क्वेश्चन का आंसर आप बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस इसका मुख्यालय किस शहर में स्थित है, क्या ये भारत में है या फिर विदेश में है। अब बढ़ते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। माउंट अन्नपूर्ण किस देश में स्थित है? देखो ये माउंटेन अभी हाल ही में चर्चे में इसलिए आया क्योंकि महाराष्ट्र के जो सतारा जिला है वहां पर एक है प्रियंका मोहिते। फिर से बोलता हूँ, महाराष्ट्र के सतारा जिले की है प्रियंका मोहिते। इन्होंने इस माउंट अन्नपूर्णा पे चढ़ाई की, इसलिए ये माउंटेन अभी चर्चे में आया। तो ये कहाँ पर है? ये नेपाल में है। देखो ये है ये प्रियंका मोहिते। अब बात कर लेते हैं अन्नपूर्णा की। ये जो माउंटेन अन्नपूर्णा है ये देखिए, ये नेपाल के अंदर है यहाँ पर।
अब बात हुई है यहाँ पे नेपाल की, तो नेपाल के बारे में जो बेसिक इन्फॉर्मेशन है इसको कवर कर लेते हैं। सबसे पहले तो आप नेपाल की लोकेशन देखिए, यह है नेपाल की लोकेशन। कैपिटल क्या है? काठमांडू, जो इसकी लार्जेस्ट सिटी भी है। करेंसी क्या है? नेपालीज रुपी। प्रधानमंत्री कौन है? के पी शर्मा ओली। राष्ट्रपति कौन है? विद्या देवी भंडारी। अब देखो क्वेश्चन पूछा जाता है भारत के कितने राज्यों की सीमा नेपाल के साथ लगती है, तो पांच राज्य हैं। कौन कौन से? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम। फिर से बोलता हूँ, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और सिक्किम, इन पांच राज्यों की सीमा ये नेपाल के साथ लगती है। चलते हैं आगे। भारत और अमेरिका किस देश में स्थिरता के लिए अपने प्रयासों का समन्वय करेंगे? तो ये कहाँ पे करेंगे? ये करेंगे अफगानिस्तान में। एक्चुअली हुआ क्या है कि अमेरिका जो है वो अपने ट्रुप्स को अफगानिस्तान से निकालना चाहता है। कब तक? 11 सितंबर 2021 तक। अब बात हुई है यहाँ पे देखो अफगानिस्तान की, तो इसकी लोकेशन देखिए कहाँ पर है। यह है अफगानिस्तान की लोकेशन। इसकी अगर हम कैपिटल की बात करें, कैपिटल क्या है? काबुल। काबुल काबुल इसकी लार्जेस्ट सिटी भी है। करेंसी क्या है? अफगानी। प्रेसिडेंट कौन है? अशरफ घनी। देखो ये है काबुल। कभी कभी एग्जाम में पूछा जाता है कैपिटल भी। अच्छा ये बताइए, कल हमने एक शहर पढ़ा था, नाम क्या था? पलमायरा। ये कहाँ पे है? देखो ये पूछा जा सकता है, तो ये कहाँ पर है? ये सीरिया में है। अब ये न्यूज में क्या होता है, क्योंकि इसी के पास में रूस ने एयर स्ट्राइक की थी, इसीलिए ये शहर चर्चे में आया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। कितने शहरों में डीआरडीओ कोविड अस्पताल स्थापित करेगा? तो ये कितने शहरों में करेगा? तीन शहरों में। अब ये तीन शहर कौन कौन से हैं? लखनऊ, वाराणसी और अहमदाबाद। फिर से बोलता हूँ, लखनऊ, वाराणसी और अहमदाबाद। अब बात कर लेते हैं डीआरडीओ के बारे में। डीआरडीओ पूरा नाम क्या है? Defence research and development organisation. Hindi में क्या नाम है? रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इस बॉडी की स्थापना हुई थी। अब पूछा जाएगा मुख्यालय कहाँ पर है, यानी हेडक्वार्टर, तो ये कहाँ पर है? नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। अब पूछा जाएगा चेयरमैन कौन है, तो चेयरमैन कौन है? डॉक्टर जी सतीश रेड्डी। याद रखेगा ये सभी पॉइंट इंपोर्टेंट है। अगर इसकी हम लेबोरेटरीज की बात करें तो आज की डेट में 50 से ऊपर तकरीबन बावन लेबोरेटरीज हैं। अब कौन से मिनिस्टर इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं? तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। अभी ये रक्षा मंत्रालय किसके पास है? राजनाथ सिंह जी के पास। तो यही इसके लिए रिस्पॉन्सिबल मिनिस्टर भी हैं। तो ये तो बात करी हमने डीआरडीओ के बारे में। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। National climate vulnerability assessment report के अनुसार कितने भारतीय राज्य जलवायु परिवर्तन के लिए अत्यधिक असुरक्षित हैं? तो बताइए इस क्वेश्चन का क्या आंसर सही है। अब देखो इस क्वेश्चन का तो वैसे सही आंसर है ए। अभी जो आठ राज्य है ना, इनके नाम तो इंपॉर्टेंट नहीं है कि एग्जाम में इनके नाम भी पूछे जाएंगे, लेकिन फिर भी एक बार आप जान लीजिए, हो सकता है कहीं पूछ ले जाएं। तो नाम क्या क्या है, नाम लिख देता हूँ। झारखंड, मिजोरम, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आसाम, बिहार, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल। फिर से बोलता हूँ, झारखंड, मिजोरम, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, आसाम, बिहार, अरुणाचल प्रदेश और पश्चिम बंगाल। तो समझ गए ना, ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है आठ राज्य हैं। अब ये तो थे हमारे आज के Current Affair. अब कल के क्वेश्चन जो आपसे पूछे गए थे, भारत और किस देश ने एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं जिसका शीर्षक है प्लास्टिक जिससे जिससे शहर लड़ रहे हैं वह समुद्री पर्यावरण में प्रवेश कर रहा है, तो जर्मनी इसका सही आंसर है। किस राज्य में कैदियों के स्वास्थ्य और प्रतिरक्षा में सुधार के लिए ईसा फाउंडेशन ने 19 अप्रैल 2021 को 10 दिनों के लिए विशेष ऑनलाइन योग योग सत्र शुरू किया? तो तमिलनाडु सही आंसर है। किस देश ने भारत में पहला मेगा फूड पार्क लॉन्च किया? इटली सही आंसर है। विश्व चैंपियनशिप के रजत विजेता दीपक पुनिया ने 9 अप्रैल 2021 में किस देश में एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में रजत पदक जीता? तो ये कजाकिस्तान में हुई थी। कजाकिस्तान का जो बिश्केक है वहां पर। किस देश के क्रिकेटर दिलहारा लोकुहेटेगा पर आईसीसी एंटी करप्शन कोड के उल्लंघन का दोषी पाए जाने के बाद सभी क्रिकेट पर आठ साल के लिए प्रतिबंध लगा दिया? तो श्रीलंका सही आंसर है। किसने Emilia Romagna F one grand prix 2021 को जीत लिया? तो मैक्स वर्स्टापन इस क्वेश्चन का सही आंसर है। अब ये है देखो आज के क्वेश्चन जिनका आंसर आपको बताना है। टेबल माउंटेन नेशनल पार्क चर्चा में है या किस देश में स्थित है, इसका आंसर आपको बताना है। पलमायरा शहर, इसको तो हमने इसी डिस्कशन में कवर कर लिया है, लेकिन फिर भी आपको बताना है ये किस देश में है। अप्रैल 2021 में किस राज्य सरकार ने स्वास्थ्य सुरक्षा सप्ताह का पालन करने के लिए घोषणा की? वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 में भारत की रैंक क्या है? 20 अप्रैल 2021 को रक्षा मंत्रालय और किस देश की राष्ट्रीय रक्षा मंत्रालय के बीच एक वेबिनार सह एक्सपो का आयोजन किया गया था? उमंगोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्रोजेक्ट, मतलब ये जो उमंगोट हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट है ये किस राज्य में है? तो इन छह क्वेश्चनों का आंसर आपको comment बॉक्स में बताना है। अब ये तो थी हमारी Current Affair की क्लास। अब इंडियन पॉलिटी की जो हमारी सीरीज चल रही है जिसमें अभी तक हमने आठ क्लासेस को कवर कर लिया है, और आज कौन सी क्लास है? आज हमारी ये नाइन्थ क्लास है जिसमें हम हाई कोर्ट को स्टार्ट करेंगे। तो देखो अभी तक हमने चार टॉपिक को कवर कर लिया है। कौन कौन से? सबसे पहले स्टार्ट किया था एजीआई, उसके बाद प्रेसिडेंट, फिर पार्लियामेंट और फिर सुप्रीम कोर्ट। अब देखो सुप्रीम कोर्ट को हमने कवर किया है तो लगे हाथ हाई कोर्ट को भी कवर कर लेते हैं क्योंकि ये मिलता जुलता है, ज़्यादा इसमें समझने की जरूरत है नहीं, जो बेसिक चीज़ें हैं वो मैं आपको समझा देता हूँ। सबसे पहले क्वेश्चन पूछा जाएगा हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? तो देखो अठारह सौ बासठ में तीन हाई कोर्ट बनी। सबसे पहले कौन कौन सी? कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास। पहला पॉइंट इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यहाँ से उठेगा। फिर अठारह सौ छियासठ में फोर्थ हाई कोर्ट बनी, कहाँ पर बनी? ये बनी इलाहाबाद में। देखो हमारे भारत के अंदर जो कोर्ट का जो स्ट्रक्चर है वो कुछ इस प्रकार से है। पहले सुप्रीम कोर्ट आती है जो सबसे ऊपर है, इसके बाद हाई कोर्ट और फिर नीचे आती है सबऑर्डिनेट कोर्ट जैसे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट। तो समझ गए ना, ये पूरा स्ट्रक्चर है।
सुप्रीम कोर्ट हमने कवर कर लिया है, अब हाई कोर्ट को स्टार्ट कर रहे हैं। तो अभी तक हमने दो पॉइंटों को कवर कर लिया है कि सबसे पहले अठारह सौ बासठ में तीन हाई कोर्ट थी, कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, ये सबसे पुरानी हाई कोर्ट है। फिर अठारह सौ छियासठ में फोर्थ हाई कोर्ट बनी, कहाँ पर? इलाहाबाद में। अब देखो भारतीय संविधान थर्ड पॉइंट में ये लिखा गया है, अगर सिंपल भाषा में समझे, जो भारतीय संविधान है ये प्रोवाइड करता है, मतलब ये बताता है कि हर राज्य के अंदर एक हाई कोर्ट होगी। लेकिन फिर संविधान के अंदर सुधार किया गया, और सुधार कौन सा बनाइए? सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956। फिर से बोलता हूँ, इस प्रकार के जो अमेंडमेंट होते हैं, अमेंड, अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है? सुधार करना, समझ गए ना आप? तो ये सेवंथ अमेंडमेंट एक्ट 1956, इसने क्या कहा कि देखो पार्लियामेंट इस्टेब्लिश कर सकती है, मतलब एक कोर्ट या फिर दो, आप ये कह सकते हो कॉमन हाई कोर्ट भी, अगर सिंपल भाषा में समझे। जैसे कि एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं, पश्चिम बंगाल की हाई कोर्ट है कौन सी? कलकत्ता। इसी के अंदर अंडमान एंड निकोबार की जो जुरिस्डिक्शन है ये भी कलकत्ता हाई कोर्ट के अंतर्गत आती है। एक एग्जाम्पल और समझते हैं, जैसे महाराष्ट्र की हाई कोर्ट है, कहाँ पर? बॉम्बे के अंदर। तो गोवा और D N H D D मतलब दादर एंड नागर हवेली, दमन एंड दीव और गोवा और महाराष्ट्र, इन तीनों की कॉमन जुरिस्डिक्शन है कहाँ पर? बॉम्बे हाई कोर्ट के अंतर्गत। तो सेवंथ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट 1956 में यही कहा गया कि मतलब तीन, मतलब एक ही हाई कोर्ट के अंदर उसमें ज्यादा राज्यों की जो जुरिस्डिक्शन है ये भी हो सकती है, मतलब कॉमन हाई कोर्ट हो सकती है। अब पूछा जाएगा प्रेजेंट टाइम में कितनी हाई कोर्ट है, तो आज की डेट में, मतलब आज जो तारीख है 23 अप्रैल 2021 तक भारत के अंदर 25 हाई कोर्ट है। 25वीं हाई कोर्ट पूछी जा सकती है, लेटेस्ट कौन सी बनी है, तो ये कौन सी बनी है? अमरावती हाई कोर्ट। याद रखेगा, अमरावती हाई कोर्ट कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है, ये लेटेस्ट हाई कोर्ट है। अब संविधान के अंदर पार्ट सिक्स में आर्टिकल 214 से लेके आर्टिकल 231 तक ये जो हाई कोर्ट की जैसे organisation, independence, jurisdiction, powers, procedures और जो दूसरी जानकारी है इससे ये डील करते हैं ये आर्टिकल, आर्टिकल 214 से लेके आर्टिकल 231। और ये पार्ट भी आप याद रखेगा, पार्ट सिक्स है संविधान का, जिसमें हाई कोर्ट के बारे में बताया गया है। चलते हैं आगे, अब समझते हैं हाई कोर्ट की ऑर्गेनाइजेशन क्या है। देखो जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक स्ट्रक्चर है, जैसे वहां पे 34 जज हैं, 34 में से एक तो है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और 33 हैं जजेस। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है। यहाँ पे क्या है, अलग अलग हाई कोर्ट के हिसाब से वहां पे जजेस और चीफ जस्टिस, चीफ जस्टिस तो एक ही होंगे, लेकिन जो जजेस हैं उनको अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा टाइम टाइम पे जब वहां पे जरूरत होती है। मतलब 95 भी हो सकते हैं, 100 भी हो सकते हैं, 150 भी हो सकते हैं। इस प्रकार से मतलब टाइम के हिसाब से जिस हाई कोर्ट में उनकी जितनी जरूरत है उस प्रकार से टाइम टू टाइम उनको बढ़ाया भी जा सकता है और कम भी किया जा सकता है।
अब बात कर लेते हैं अपॉइंटमेंट की, मतलब जो जजेस की नियुक्तियां हैं वो किस प्रकार से होती हैं। तो देखो, हमने जब सुप्रीम कोर्ट पढ़ा था, जब हमने समझा था कि हाई कोर्ट के जो जज होते हैं या फिर सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, इनको अपॉइंट किया जाता है किसके द्वारा? प्रेसिडेंट के द्वारा। तो पहला पॉइंट तो सिंपल है, समझ गए। सेकंड पॉइंट क्या है, जब चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा तो इसमें कंसल्टेशन यानी बातचीत की जाती है, मतलब एक प्रकार से आप ये कह सकते हैं सलाह ली जाती है, मतलब बात की जाती है किसके साथ, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और दूसरे उस राज्य का। आप एग्जाम्पल की सहायता से समझिए, जैसे उत्तर प्रदेश में किसी जज को अपॉइंट करना है तो एक तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इनके साथ प्रेसिडेंट बातचीत करेंगे और दूसरा उत्तर प्रदेश के जो राज्यपाल हैं, अभी कौन है, जैसे आनंदीबेन पटेल, तो इनके साथ ये बातचीत करेंगे और फिर चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया जाएगा। समझ गए ना। जैसे उत्तर प्रदेश के अंदर अगर किसी जज को, सॉरी चीफ जस्टिस को अपॉइंट करना है, उनको नियुक्त करना है, तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया और उस राज्य के जो राज्यपाल हैं, जैसे उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, तो इनके साथ प्रेसिडेंट बातचीत करेंगे और फिर चीफ जस्टिस को अपॉइंट करेंगे। अब देखो, आपके दिमाग में एक बात आ रही होगी, जैसे कॉमन हाई कोर्ट हो, जैसे हमने बात की थी पश्चिम बंगाल की हाई कोर्ट, जैसे कलकत्ता हो गई और लक्षद्वीप, सॉरी अंडमान एंड निकोबार, इन दोनों की जुरिस्डिक्शन कलकत्ता हाई कोर्ट के अंतर्गत आती है, पश्चिम बंगाल की और अंडमान एंड निकोबार की। अब कॉमन हाई कोर्ट होगी, जैसे कलकत्ता हाई कोर्ट के अंदर अगर चीफ जस्टिस को अपॉइंट करना है तो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया इनसे तो बातचीत की जाएगी, लेकिन पश्चिम बंगाल के राज्यपाल और अंडमान एंड निकोबार में कौन है, जो वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर हैं, इनके साथ बातचीत की जाएगी। उसके बाद चीफ जस्टिस को अपॉइंट किया जाएगा। जैसे महाराष्ट्र के अंदर करना है बॉम्बे हाई कोर्ट में, तो महाराष्ट्र और गोवा और डीएनएचडीडी इन तीनों के जो राज्यपाल हैं, डीएनएचडीडी तो यूटी है, मतलब वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटर, इनके साथ बातचीत की जाएगी। और याद रखेगा, दिल्ली में हाई कोर्ट बनी थी कब, अठारह सौ, सॉरी, उन्नीस सौ छियासठ में। ये पॉइंट आप याद रखेगा। जब इलाहाबाद में हाई कोर्ट बनी अठारह सौ छियासठ में, उसके ठीक सौ साल बाद दिल्ली में हाई कोर्ट बनी उन्नीस सौ छियासठ में। तो अभी तक बात करी हमने ऑर्गेनाइजेशन और अपॉइंटमेंट के बारे में। अब बात कर लेते हैं क्वालिफिकेशन बारे में। जजेस की जो क्वालिफिकेशन है ये क्या होनी चाहिए। पहला पॉइंट तो इंपॉर्टेंट है, भारतीय नागरिक होना चाहिए, he should be a citizen of India. Second point में दो पॉइंट हैं, समझते हैं। ए क्या बोलता है, ए बोलता है देखो भारत की टेरिटरी के अंदर दस साल के लिए इनका एक जुडिशियल ऑफिस होना जरूरी है, समझ गए ना, दस सालों के लिए। सेकंड पॉइंट क्या बोलता है, हाई कोर्ट में मतलब वो वकील हों, कितने साल के लिए, दस साल के लिए। इनमें से कोई भी वो, मतलब इन दोनों में से सेकंड वाले किसी भी एक पॉइंट को अगर एक जज या चीफ जस्टिस, आप ये कह सकते हैं जज, अगर इनको फुलफिल करता है तो उनको अपॉइंट कर दिया जाएगा। फिर से बोलता हूँ, या तो वो भारत की टेरिटरी के अंदर दस साल के लिए उनका अपना जुडिशियल ऑफिस हो, या फिर वो दस साल के लिए हाईकोर्ट के अंदर वकील हो।
तो देखो इससे क्या जाहिर होता है, नीचे वाला पॉइंट क्या बोलता है, कॉन्स्टिट्यूशन प्रिस्क्राइब नहीं करता है मिनिमम एज। मतलब ऐसे नहीं है कि 25 साल होना जरूरी है, 35 साल होना जरूरी है। जैसे राज्यसभा, लोकसभा, प्रेसिडेंट और राज्यपाल के जब उनकी नियुक्ति की जाती है तो उनके साथ में होता है ना कि उनकी इतनी एज होना जरूरी है, ऐसा यहाँ पे नहीं है। इन्होंने मिनिमम एज प्रिस्क्राइब नहीं की है। क्वेश्चन यहाँ से उठेगा, क्या संविधान में मिनिमम एज डिस्क्राइब की गई है? जी नहीं, संविधान में मिनिमम एज नहीं कही गई है। तो ये दो पॉइंट रखे गए हैं। देखो वैसे तो जो इनको अपॉइंट किया जाता है जजेस को, ये 62 मतलब जो 62 साल है, यहाँ तक मतलब जब तक उनकी 62 साल कंप्लीट ना हो जाए तब तक उनको बनाया जाता है, जिससे वो सुप्रीम कोर्ट में 65 साल है, जिससे वो ये जो 3 साल का जो गैप है ये अगर सुप्रीम कोर्ट में काम करना चाहें तो वो कर सकते हैं। तो समझ गए ना। तो हमने क्या क्या कर, कवर किया, क्वालिफिकेशन कवर की है, और क्या कवर किया है हमने, ऑर्गेनाइजेशन, अपॉइंटमेंट, ये हमने हाई कोर्ट की कवर की है। तो फिलहाल इस डिस्कशन को हम यहीं पर रोकते हैं। तो फिलहाल इस डिस्कशन को ना अब यहीं पर रहने देते हैं, कल हम इसके आगे से और आगे का कवर करेंगे। हाई कोर्ट की एक क्लास और होगी और कल हमारा ये हाई कोर्ट कवर हो जाएगा। Thank you.